नमस्कार, मैं उमेश नागर, रुद्रा इंडस्ट्रीज़ में आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। देखिए, आज का हमारा जो सम्मोहक विषय है वो है जैविक खेती। सबसे पहले हम समझते हैं कि जैविक खेती या प्राकृतिक खेती या ज़ीरो बजट जैविक खेती क्या होती है। जैविक खेती यूरिया, डीएपी जितने भी रासायनिक उर्वरक हैं उनका इस्तेमाल नहीं करना ही जैविक खेती नहीं कहलाती है। उसके साथ साथ हमें हमारी जो खेत की मिट्टी है उस मिट्टी में उपस्थित जो जीवाश्म है उस जीवाश्म को बचाना, उस जीवाश्म के पोषण के लिए ज़रूरी जैविक खाद डालना या ऑर्गेनिक कंपोस्ट खाद डालना ही जैविक खेती कहलाता है। लोग ये सोचते हैं कि हमने हमारे खेतों में यूरिया डीएपी नहीं डाला और हमने हमारी जो जैविक खेती है वो कर ली। नहीं, जैविक यूरिया डीएपी तो आपको नहीं डालना है, लेकिन उसके साथ साथ आपको मिट्टी में उपस्थित जो जीवाश्म है उस जीवाश्म को बचाने के लिए, उस जीवाश्म को पोषण देने के लिए जो हम ज़रूरी खाद, कंपोस्ट या गोबर का खाद डालते हैं उसे हम जैविक खेती कहते हैं। देखिए, प्रश्न आता है कि जैविक खेती क्यों ज़रूरी है। जब से हमारे देश में हरित क्रांति आई है, उन्नीस सौ सड़सठ में हरित क्रांति आई थी, तब से हम यूरिया, डीएपी और अत्यधिक रसायनों का ज़मीन में इस्तेमाल करने लग गए। तो उन अत्यधिक रसायनों के इस्तेमाल से हमारी जो ज़मीन है, ज़मीन की जो उपजाऊ क्षमता है वो ख़त्म होने लग गई। कैसे? रस हमारे जो हमारी जो ज़मीन में जो हमारे जो मित्र कीट है या मित्र जैसे केचुए हैं, जैसे आपने यूरिया डीएपी हमारे खेत में डाला, केचुआ क्या करता है, केचुआ हज़ारों बार ज़मीन में ऊपर से नीचे जाता है और ज़मीन में हमारे हज़ारों छेद बनाता है। हमारी जो खेत है उसमें हज़ारों छेद बनाता है। जब हमने तो उस उस छेदों से क्या होता है, बारिश का पानी आता है, उन छेदों के द्वारा ज़मीन में चला जाता है और ज़मीन का जलस्तर बना रहता है। दूसरी चीज़, जब केचुआ हज़ारों बार ऊपर से नीचे खेत में ऊपर से नीचे जाएगा तो वो हज़ारों छिद्र करेगा और खेत की जो मिट्टी है उसको उलट पलट करेगा, यानी हम हाड़ौती भाषा में बोले तो उसको बिल्कुल बारीक या पोली कर देगा, नरम कर देगा। ठीक है। तो यूरिया डीएपी के इस्तेमाल से क्या हुआ, यूरिया डीएपी फेंकने से वो जितने भी हमारे जो मित्र जंतु हैं, जीव जंतु हैं जो ज़मीन के, वो सारे ख़त्म हो गए, यानी केचुए ख़त्म हो गए। केचुए ख़त्म हो गए तो छिद्र बनना बंद हो गए। तो जो बारिश का पानी आता है वो खेत में खेत में जाके ज़मीन में ना जाके बह जाता है। दूसरी चीज़, जो वो हज़ारों बार ऊपर से नीचे जाता था और ज़मीन को नरम करता था, वो नरम जो आ, हमारी जो मिट्टी है वो नरम होना बंद हो गई। तो हमारी ज़मीन जो है वो कड़क होने लगी, यानी बंजर होने की ओर अग्रसर हो गई। अब बात करते हैं हम जैविक कार्बन। एक शब्द आता है कि जैविक कार्बन, जैसे हम किसी भी वस्तु जैसे दूध है, दूध को हम लीटर में नापते हैं, वैसे हमारी जो ज़मीन की उपजाऊ क्षमता है उसको हम जैविक कार्बन एक पैरामीटर है, उसके थ्रू नापते हैं। जैसे हमारी जो ज़मीन का जो जैविक कार्बन है वो पॉइंट फाइव से ऊपर होना चाहिए, पॉइंट एट तक होना, पॉइंट फाइव से पॉइंट एट तक होना चाहिए। लेकिन अभी हमारा जो ज़मीन का जो जैविक कार्बन है वो पॉइंट टू फाइव से पॉइंट थ्री तक रह गया है, यानी बहुत ही खतरनाक स्तर पर हमारा जो ज़मीन का जो जैविक कार्बन है वो गिर चुका है। तो इसलिए मेरा आप सभी से निवेदन है कि यूरिया, डीएपी और रसायनों का इस्तेमाल कम करें और उन खादों का प्रयोग करें जो हमारे हमारी जो ज़मीन है, हमारे जो खेत है उनके लिए उपयोगी हैं। जैसे वर्मी कंपोस्ट हो गया, कोई भी जैविक खाद हो गया, गड्ढा कंपोस्ट हो गई, गोबर का खाद हो गया, कोई भी कोई भी जैविक खाद का हम प्रयोग करें और हमारे ज़मीन के जो जैविक कार्बन है उसको हम उच्च स्तर पे लेके आएँ। धन्यवाद।